दोस्तों काफ़ी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है वैसे तमाम छात्र छात्राओं के लिए जिन्होंने साल 2022 में मैट्रिक उत्तीर्ण किया है, क्योंकि हमने हाल में ही कल के डेट में एक video बनाए थे जिसमें आपको बताए थे कि मैट्रिक पास जो भी छात्र छात्राएं हैं उनका आवेदन किस प्रकार होगा, क्योंकि उस video में हमने आपको क्लियर समझाया था कि आपका पैसा जो है इसी मंथ में आपको सेकेंड वीक से आना शुरू हो जाएगा। अभी आप बगल में देख पा रहे होंगे ये जो पैसा है दस हज़ार रुपये क्रेडिट हुए हैं वैसे कैंडिडेट का जिन्होंने साल 2022 में मैट्रिक का परीक्षा उत्तीर्ण किया था। ये पैसा सभी कैटेगरी के कैंडिडेट को मिलता है मैट्रिक पास में, जो कि दस हज़ार रुपये होते हैं, जो स्टूडेंट के खाते में आना शुरू हो चुका है। इसमें काफ़ी सारे कैंडिडेट बोल रहे थे कि सर बिना ऑनलाइन आवेदन किए कै-, कैसे इस बार पैसा आ रहा है। तो हमने आपको कल के जो video बनाए थे उसमें हमने सारी जानकारी इससे रिलेटेड ही बताए थे कि इस बार जो आवेदन प्रक्रिया है उसमें काफ़ी बड़ी बदलाव कर दी है, क्योंकि आवेदन इस बार जो है वो ऑनलाइन माध्यम से लिया नहीं जा रहा। आपका जो डाटा है, जो आपने टेंथ के एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करते समय जो भी आपने डाटा दिया था वो डाटा मेगासॉफ्ट के पोर्टल पे आपके स्कूल को काम है उनको अपडेट करना, उसको एक डैश कोड एक मोबाइल नंबर दिया गया है जिस मदद से वो डाटा एंट्री करते हैं, स्टूडेंट का डाटा मेगासॉफ्ट के पोर्टल पे अपलोड करते हैं। जो कैंडिडेट यहाँ पे पास आउट है ऑटोमेटिक वहाँ से डिडक्ट कर लिया जाता है, उन स्टूडेंट के खाते में पैसा भेजी जा रही है। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको नाइन्थ टेंथ में भी इसका पैसा साइकिल का मिला है, पोशाक का मिला है, उनको उसी खाते में पैसा मिलना शुरू हो चुका है। बहुत सारे कैंडिडेट बोल रहे थे कि मैं जब नाइन्थ टेंथ में था उस समय जो पैसा लेने के लिए अकाउंट है वो हम अपने माता पिता का उपयोग किए थे, तो क्या इस केस में मेरा पैसा नहीं आएगा? तो बिल्कुल इस केस में भी आपका पैसा आएगा। बहुत सारे कैंडिडेट चाहते हैं उस अकाउंट को चेंज करवाना, तो कैसे होगा? जिन कैंडिडेट का पैसा अभी तक नहीं मिला उनको क्या करना है, ये सारी जानकारी समझते हैं। तो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है इस video को लाइक जरूर कर दें, साथ ही चैनल को अवश्य Subscribe करें ताकि आने वाले जितने भी video की नोटिफिकेशन होगी वो आपको मिल पाएगी। और साथ ही टेलीग्राम चैनल से अवश्य जुड़े, जिसका लिंक हमने video डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध कराया है, जहां पर हर एक छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले शेयर कर दिया जाता है। तो यहां पर देखिए, अगर कुछ भी अपडेट अगर आपको कराना है तो ये काम आप खुद से ऑनलाइन नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आपको जाना होगा जिस भी स्कूल से आपने टेंथ की परीक्षा पास किया है उस स्कूल में जाकर एक बार अपने प्रधानाध्यापक से मिलना होगा और उनको बताना होगा कि मेगासॉफ्ट का जो पोर्टल है उस पर मेरा कुछ डिटेल को अपडेट कर दे, क्योंकि उस समय जब भी मैंने अप्लाई किया था उसमें हम अपने माता और पिता का अकाउंट दिए थे, या ये भी हो सकता है उस खाते में भी अभी तक आपको पैसा नहीं मिला है या आपके खाते में भी नहीं मिला, तो उस केस में भी आपको अपने स्कूल के प्रधानाध्यापक से मिलकर इस डिटेल को अपडेट करवा लेनी है ताकि आपका जो पैसा है वो हंड्रेड परसेंट आपके खाते में आना शुरू हो जाए। ये पैसा दिसंबर महीने में सभी छात्र छात्राओं के खाते में आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये पैसा अल्फाबेटिकल जा रहा है। प्रतिदिन करीब दो हज़ार ऐसे छात्र छात्राएं उनके खाते में भेजा जाना शुरू हो चुका है। तो हो सकता है अभी तक आपका पैसा नहीं आया हो तो आप वेट करें, दिसंबर में हंड्रेड परसेंट आपका पैसा आपके खाते में भेज दी जाएगी।
फिर भी कोई डाउट कंफ्यूजन है तो इस video को आप जरूर देखिए जो यहाँ पर मिल रहा होगा, जिसमें हमने आपकी सारी समस्या का समाधान बताया है। Video कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।